अस्सलाम वालेकुम। आज हम class 6 new Oxford modern English chapter 4 part 2 the echoing green की रीडिंग करेंगे, लेकिन इसकी रीडिंग करने से पहले हम इसके पोइट के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। इसके पोइट का नाम है william blake. william blake 28 नवंबर 1757 को लंदन में पैदा हुए और 12 अगस्त 1827 को फौत हुए। इन्हें पोइट्री करने का, पेंटिंग करने का और प्रिंट मेकिंग करने का शौक था। इन्होंने रॉयल एकेडमी ऑफ आर्ट से अपनी तालीम हासिल की। इसके बाद शायरी की। तो आज हम इनकी लिखी हुई नज़मों में से एक नज़म पढ़ेंगे जिसका नाम है echoing green. The echoing green, गहरे सब्जे पर गूंज। The sun does rise and make happy the skies. सूरज तलू होता है और आसमानों को खुश करता है। The merry bells ring to welcome the spring. मौसम बहार के इस्तकबाल के लिए खुशी की घंटियां बजती हैं। The skylark and thrush, the birds of the bush. Skylark और थ्रश झाड़ी के परिंदे हैं। Sing louder around to the bells cheerful sound. इर्द गिर्द बुलंद आवाज में गाना गाते हैं, घंटियों की खुशगवार आवाज पर गाना गाते हैं। While our sports shall be seen on the echoing green. जबकि हमारे खेलों को गूंजते हुए गहरे सब्ज रंग की जमीन पर देखा जाएगा। Old John with white hair does laugh away care. बूढ़ा जॉन सफेद बालों के साथ हंसता है, देखभाल करता है। Sitting under the oak among the old folk. शाह बलूत के नीचे बैठा बूढ़े लोगों में। They laugh at our play and soon they all say. वो हमारे खेल पर हंसते हैं और जल्द ही वो सब कहते हैं, सच सच वर जॉयस, ऐसी ऐसी खुशियां थीं। When we all girls and boys in our youth time were seen on the echoing green. जब हम सब लड़कियां और लड़के जवानी के ज़माने में गूंजते हुए गहरे सब्ज रंग के ज़मीन पर नजर आते थे। Till the little ones weary no more can be merry. छोटों के थक जाने तक मजीद खुश नहीं हो सकते। The sun does descend. सूरज ढलता है। And our sports have an end. Round the laps of their mothers. और हमारे खेलों का इख्तिताम है अपनी माओं की गोदों में। Many sisters and brothers, बहुत सी बहनों और भाइयों।
Like birds in their nest, जैसे परिंदे अपने घोंसले में, are ready for rest, आराम के लिए तैयार हैं, and sport no more seen on the darkening green, और खेल मजीद नहीं देखा गया गहरे सब्जे पर। तो आज की वीडियो यहीं कंप्लीट होती है। आई होप आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।